गरीब होना मुश्किल नहीं है, लेकिन गरीबी ना दिखाना यह बहुत बड़ा एक चुनौती होता है। और वाकई में बहुत मुश्किल होता है अगर आपका जीवन थोड़ा मुश्किल में कट रहा है। मेरे कहने का मतलब मुश्किल यहाँ पे गरीबी से है, लेकिन आपको समाज में यह नहीं दिखलाना है कि आप गरीब हैं, आपको पैसे की तंगी है, कमी है किसी चीज़ की, तो यह सच में बहुत ही मुश्किल होता है। नमस्ते सारे लोगों को, मैं राजीव, भारत का राजीव, मेरे साथ चीन की नाव्या। नाव्या जी, सारे लोगों को एक बार नमस्ते कीजिए।
नमस्ते नमस्ते सारे लोगों।
बहुत सारे लोगों ने कमेंट में मुझसे पूछा, राजीव भाई आप अपना China तक का सफ़र के बारे में कुछ बताइए, कैसे China पहुंच गए, कैसे आपको नाव्या मिली। चलिए, ये कहानी तो बहुत लंबी है, मैं बहुत ही डिटेल में इस कहानी को नहीं बताऊंगा, लेकिन कुछ जो जरूरी वाले और जो थोड़े हमारे दिमाग में हमेशा चलते रहते हैं वो चीज़ मैं आप सबके साथ आज शेयर करता हूँ। सबसे पहला तो मैं आप सबको बताना चाहता हूँ, China पहुंचने से पहले का सफ़र। ये दो सफ़र है, एक अंग्रेजी वाला सफ़र और ये जो, जो ये क्रम था कि मैं China कैसे पहुंचा, वो वाला भी एक सफ़र। दोनों एक सफ़र ही है। बहुत लोग ये भी बोलते होंगे अपनी अपनी किस्मत है, आपकी अच्छी किस्मत थी आप China पे पहुंचे। पता नहीं क्यों China पहुंचना एक अचीवमेंट कहलाएगा या नहीं कहलाएगा, लेकिन मेरे लिए तो वाकई में अगर मैं कहूँ बिहार के खगड़िया जिले से दिल्ली पहले पहुंचना एक अचीवमेंट ही था। दिल्ली के बाद मुझे स्कॉलरशिप मिली, China में आकर के पढ़ाई करना, वो भी एक अचीवमेंट ही माना जाएगा। और China से फिर मैंने मास्टर्स किया, तो मेरे लिए तो यह एक अचीवमेंट ही है। लेकिन मेरा जो बचपन में पढ़ाई लिखाई कैसे हुआ और मेरा जो जीवन का जो संघर्ष था या फिर हमारी जो फैमिली कंडीशन थी वो कैसी थी, क्या हुआ सूटेबल थी हमारे जीवन को और भी बेहतर बनाने के लिए। ये जो एक राजीव आज आप सब देख रहे हैं, ऑनलाइन में बहुत सारी चर्चा होती होगी कि अरे एक जो है बिहारी लड़का वो China में रहता है, China में काम धाम करता है, वाइफ भी चाइनीज है, तो क्या क्या हुआ आखिर जो कि मैं China तक भी पहुंच गया। वीडियो के स्टार्टिंग में सबसे पहला सेंटेंस जो मैंने बोला था, गरीब होना आसान है लेकिन गरीबी ना दिखाना यह बहुत ही मुश्किल है। इसका तात्पर्य यह है, मेरे भी जीवन में यह लागू होता है, क्योंकि हमारे फैमिली जो थे वो कैसे बताऊं, कुछ कुछ पुरानी यादें जो है जब दिमाग में चलती है तो थोड़ा सा इमोशनलपन भी आ जाता है।
<clears throat> जब पढ़ाई के दौरान जब छोटा था, क्लास फोर फाइव में था, अच्छे स्कूलिंग कर रहा था, इंग्लिश मीडियम स्कूल थे, रोजबड एकेडमी खगड़िया में बहुत ही फेमस स्कूल माना जाता है इंग्लिश मीडियम का। जैसे सारे परिवार में होते हैं कि बच्चे को प्राइवेट स्कूल में भेजना है, इंग्लिश मीडियम में भेजना है, अच्छा शिक्षा देना है, अच्छा एजुकेशन बच्चे को मिलेगा तो उसके लाइफ में तरक्की होगी। मेरे भी घर में यही माहौल था, एक आम परिवार की जैसे सोच होती है और सही। हमारे घर में मुझे मिला करके टोटल तीन बच्चे हैं। मैं सबसे छोटा, मेरे बड़े भाई और मेरी एक दीदी। हम तीनों ही स्टार्टिंग के दौरान में इंग्लिश मीडियम में ही पढ़ते थे और चूँकि फैमिली कंडीशन स्टार्टिंग में ठीक ठाक थी, इसीलिए परिवार वालों ने भी सोचा कि, कि चलो बच्चे को इंग्लिश मीडियम में पढ़ाया जाए। लेकिन देखिए क्या होता है ना, जैसा जब मैं लाइफ को एक्सपीरियंस किया तो मुझे मुझे भी बहुत कुछ सब समझ में आई बाद में। आप स्टार्टिंग के दौरान तो चलो बच्चे को अफोर्ड कर देते हैं वो जो पढ़ाई के खर्चे होते हैं, लेकिन बच्चे जब बड़े होते हैं, बड़े होने के बाद उनके और भी शौक होते हैं, या फिर बड़े होने के बाद उनके पढ़ाई के खर्चे और भी ज़्यादा होते हैं, तो वह खर्चा जो एक आम फैमिली है उसको उसको अफोर्ड करना बहुत ही मुश्किल वाला काम होता है। जब आप निचली क्लास में पढ़ते हैं तब उस समय में शायद पैसे कम लगते हैं, तो परिवार को लगता है चलो आने वाले समय में स्थिति और भी बेहतर होगी तो चलो और भी बेहतर पढ़ाएंगे। लेकिन क्या होता है ना कि स्थिति बेहतर होने के बदले कभी-कभी स्थिति खराब भी होती है। स्टार्टिंग के दौरान में जब हम तीनों भाई बहन इंग्लिश मीडियम में पढ़ते थे, फैमिली कंडीशन ठीक ठाक थी, मेरे पिताजी का एक दवा दुकान था, तो चलो मैनेज होता था शायद। मैं उस समय में बहुत ही छोटा था तो बहुत कुछ मुझे भी ध्यान नहीं है, लेकिन जब उस फेज को मैं सोचता हूँ तो समझ में आता है कि परिवार की क्या स्थिति होगी। बाद में वह दवाई दुकान बंद हो गई और फैमिली कंडीशन फिर धीरे धीरे ख़राब होने चालू हुई। मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस से भी कुछ बतला रहा हूँ। फैमिली कंडीशन जब ख़राब होने चालू हुए तो जाहिर सी बात है कि पढ़ाई लिखाई पे तो इफ़ेक्ट होगा ही। भैया और दीदी, उन्होंने क्लास फोर तक इंग्लिश मीडियम में पढ़ाई करा और उन दोनों ने फिर पढ़ाई करना छोड़ दिया। शायद मेरे ख्याल से उसके बाद एक दो साल पढ़ाई भी नहीं किया और फिर डायरेक्ट जो है सरकारी स्कूल में चले गए थे। मैं अभी भी इंग्लिश मीडियम में ही था, रोजबड एकेडमी में, क्योंकि घर में सबसे छोटा भी था तो घर वालों को भी लगता था कि चलो कम से कम एक बच्चे को तो थोड़ा बेहतर पढ़ाया जाए, जिसके कारण घर वाले भी थोड़ा मुश्किल में रहते हुए भी मेरे खर्चे को उठा रहे थे। फिर भी यह जो है पढ़ाई का खर्चा या बहुत छोटा पैसा नहीं था अच्छा खासा अमाउंट होता था। क्लास सिक्स तक जाते जाते मतलब छठी कक्षा तक जाते जाते परिवार वालों ने भी हाथ खड़ा कर दिया कि नहीं, अब तो मेरे से नहीं हो पा रहा है। छठी क्लास के बाद बहुत मुश्किल से सातवीं क्लास तक मैंने इंग्लिश मीडियम में पढ़ाई करी रोजबड में। और खैर तो पढ़ाई में ऐसा भी नहीं कि मैं बहुत ही अच्छा था, लेकिन बहुत ख़राब भी नहीं था, एवरेज टाइप का था उस समय में। और ज़ाहिर सी बात है कि घर घर में पैसे की कमी थी तो जो अभी प्राइवेट ट्यूशन सब चलते हैं, वो नहीं मिल पा रहे थे। और जो स्कूली पढ़ाई हो रही थी, वो कुछ कुछ दिमाग में नहीं भी समझ में आता था। डर भी लगता था बहुत कुछ, क्योंकि जो टीचर सब पढ़ाते थे वो इंग्लिश में पढ़ाते थे और इन्वायरमेंट इंग्लिश वाले नहीं थे तो जो चीज़ टीचर पढ़ाते थे वो सच में समझ में भी नहीं आता था बहुत बार। मुझे अभी भी याद है छठी कक्षा, सातवीं कक्षा वाली जितनी भी चीज़ें घटी, सातवीं कक्षा में मैंने इंग्लिश मीडियम को छोड़ दिया। उसके बाद फैमिली वाले ने यह डिसाइड किया कि चलो बच्चे को तो खैर कंटिन्यू करना है ना पढ़ाई। में जैसे मेरे दीदी और भैया सरकारी स्कूल में थे, अब मैं भी सरकारी स्कूल में चला गया। लेकिन सरकारी स्कूल में भी जो खर्चे थे, बहुत ही बहुत ही कम खर्चे होते हैं, लेकिन उसे भी शायद अफोर्ड करना बहुत ही मुश्किल हो पा रहा था, जिसके कारण मेरी आठवीं की पढ़ाई नहीं हो पाई। मैं डायरेक्ट नौवीं कक्षा में चला गया। सरकारी स्कूल था, आसान होता है थोड़ा, आप कौन सी कक्षा में जाना चाहते हैं या शायद आप अपने से डिसाइड कर सकें, या फिर मैं आज से लगभग कितने साल पहले की बात बता रहा हूँ, आज से लगभग बीस साल पहले की बात बतला रहा हूँ, बीस बाईस साल पहले की बात। उस समय में ये चीज़ें आसान थी। तो सरकारी स्कूल में मैंने आठवां की पढ़ाई नहीं कर करके क्लास सेवन्थ के बाद डायरेक्ट क्लास नाइन्थ में चला गया। आठवीं कक्षा का जो पैसा होता है वो मैंने बचा लिया। अब चूंकि एक इंग्लिश मीडियम में जब मैं पढ़ाई कर रहा था, खैर तो पढ़ाई में अच्छा नहीं होने के बावजूद भी सारे सब्जेक्ट इंग्लिश में थे, लेकिन अभी सरकारी स्कूल में जाने के बाद सारे सब्जेक्ट हिंदी में हो गए। मुझे बहुत कुछ समझ में नहीं आ रहा था। जब बुक मैं खोलता था तो सारे कुछ जो हिंदी में, और हिंदी के भी वो बहुत ही कठिन कठिन वाले जो शब्द थे मेरे दिमाग में नहीं घुसते थे। कैसे कैसे कर करके बस, हाँ, क्योंकि समाज को भी बोलना है, दोस्तों को बोलना है, जो भी रिलेटिव है वो पूछते हैं कि क्या कर रहे हो बेटा, आजकल क्या चल रहा है, तो कुछ तो बतलाना है ना, तो कुछ बताना है तो चलो मैं अभी पढ़ाई कर रहा हूँ, हाँ क्लास नाइन्थ में हूँ, हाँ नौवीं कक्षा में हूँ।
नौवीं कक्षा ख़त्म हो गई, चलो पास उस सब कर गए, दसवीं में आया। दसवीं में आने के बाद सारे जितने भी हमारे क्लासमेट सब थे, वो सब ट्यूशन भी लेते थे, प्राइवेट ट्यूशन। दसवीं का एग्ज़ाम बहुत ही ज़रूरी होता है, मैट्रिक परीक्षा होता है, पास करना ज़रूरी होता है। मेरे लिए थोड़ा मुश्किल था, कोई भी कोचिंग नहीं था, प्राइवेट ट्यूशन नहीं था, तो थोड़ा मुश्किल तो था ही, समझ में भी नहीं आता था क्या करें। फैमिली की स्थिति बहुत ही ख़राब थी, तो डायरेक्ट बोलने में भी नहीं होता था कि मुझे पैसा चाहिए, क्योंकि मुझे भी पता था कि फैमिली वाले पैसा कहाँ से लाएंगे। हालत ख़राब हो गई थी। मेरे भैया, मेरी दीदी भी चलो क्लास टेंथ, क्लास ट्वेल्थ तक पास करने के बाद उन्होंने भी पढ़ाई छोड़ दी। भैया कहीं दूसरे जगह कुछ प्राइवेट नौकरी करने लगे किसी दुकान में जाकर के। मैं क्लास टेंथ का एग्ज़ाम जब हो रहा था, मुझे आज भी याद है। अपने एक्सपीरियंस को थोड़ा शेयर कर रहा हूँ या फिर मेरे जीवन में जो घटा वो सब शेयर कर रहा हूँ। सारे लोगों के जीवन में अपनी अपनी कुछ ना कुछ कहानी होती है। आप लोग जो भी वीडियो देख रहे हैं, आप लोगों की भी ज़रूर कुछ ना कुछ कहानी होगी। जब मैं सरकारी स्कूल में गया और हमारे जो क्लासमेट जो इंग्लिश मीडियम वाले थे, वो सब अच्छे अच्छे फैमिली वाले थे, पैसे की दिक्कतें उतनी नहीं थी, तो बहुत सारे लोग सब खगड़िया छोड़ करके पटना या फिर दूसरे दूसरे बड़े बड़े शहरों में चले गए या फिर किसी दूसरे इंग्लिश मीडियम में चले गए। कुछ दोस्त से कांटेक्ट थे हमारे। जब वो सब वापस खगड़िया आते थे और जब मैं उन सबसे मिलता था, सारे लोग सब बोलते थे, अरे ये दोस्त तो वहाँ है, वो दोस्त वहाँ है, ये ये कर रहा है, वो वो कर रहा है। मुझे सच में समझ में नहीं आता था कि, कि अरे वाह, ये सब लोग सब आपस में अभी भी कांटेक्ट में हैं और इतनी अच्छी अच्छी पढ़ाई कर रहे हैं ये सारे लोग सब। और उस समय में मैं जब पूछता था कि अरे ये दोस्त से तुम कैसे मिलते हो, ये दोस्त के बारे में कैसे जानते हो, तो वो सारे लोग बोलते थे अरे ऑनलाइन ऑर्कुट उस समय में चलते थे। बोलते थे अरे ऑर्कुट पे हमारी बातचीत होती है। मेरी जीमेल भी नहीं थी उस समय में, क्लास ट्वेल्थ तक मेरे पास कोई भी जीमेल अकाउंट भी नहीं था। वो सारे लोग सब बोलते थे इंटरनेट के बारे में मुझे कुछ भी समझ में नहीं आता था। बोलते थे अरे दुनिया का सारा कुछ सब पता चल जाता है, इंटरनेट पे तुम जो भी चीज़ चाहो वो चीज़ के बारे में पता चल जाएगा। मुझे कुछ भी समझ में नहीं आता था कि आखिर ये सब बात क्या चीज़ के बारे में कर रहे हैं। जीमेल अकाउंट मेरे पास नहीं था, तो वो लोग बोलते थे अरे तुम एक जीमेल अकाउंट बनाओ, जीमेल पे जो है हम लोग सब बातचीत करेंगे। जीमेल बनाना तो क्या, चलिए ये टॉपिक को हम सब और भी बाद में डिस्कस करेंगे। मैं अभी था कि, कि क्लास टेंथ के एग्जाम के लिए, क्लास टेंथ का जब एग्जाम आया, बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम होता है। मैंने थोड़ी पढ़ाई करी, अपने से ही पढ़ाई करी।
खुद में थोड़ा कॉन्फिडेंस था कि, कि चलो मैं पास तो कर जाऊँगा, अच्छे नंबर शायद ना भी आ पाए लेकिन पास तो कर ही जाऊँगा। हमारे मैट्रिक एग्जाम के जो सेंटर होते हैं वो अलग अलग जगह पे होते हैं, तो उस समय में हमारे सेंटर पड़े थे गोगरी, गोगरी जमालपुर में। गोगरी जमालपुर में मैं गया, एक सप्ताह दस दिन का हम सबका एग्जाम था, एग्जाम दिया, एग्जाम पास भी किया और अच्छे नंबर से पास किया। मुझे उम्मीद नहीं था कि, कि इतने अच्छे नंबर मुझे आएंगे। हाँ, थोड़ी बोड़ी जो बिहार वाले जो चीज़ें चलती है एग्जाम में वो भी हुई। मैं अभी शायद डायरेक्ट बोल सकता हूँ इस चीज़ को। पहले मैं मैं भी एक हिजक थी अपने अंदर में, झिझक थी अपने अंदर में कि क्या मैं बताऊं कि मैं कैसे एग्जाम पास किया। लेकिन चलिए, आदमी के जब थोड़ी बेहतर स्थिति हो जाती है तो बहुत कुछ सब वो शेयर कर सकते हैं। तो पहले से थोड़ी मेरी बेहतर स्थिति है, इसीलिए मैं इस चीज़ को शेयर कर रहा हूँ कि शायद मैं बिहार में ही पैदा हुआ, इसीलिए मैं शायद पास किया और मेरे नंबर भी थोड़ा ठीक ठाक आए। चलिए, टेंथ पास करने के बाद आगे की भी पढ़ाई को कंटिन्यू रखना है, लेकिन पढ़ाई करें कहाँ से, क्या करें। बहुत सारे हमारे जो भी व्यूअर्स हैं अगर इस कंडीशन से गुजरे होंगे तो उन्हें भी यह एहसास होगा कुछ ना कुछ तो करना है। वो भूल जाइए कि हम लोग खुद ही डिसाइड करते हैं कि, कि अरे हम लोग आगे क्या करें, क्या हमारी इच्छा है, क्या पढ़ना हम लोग चाहते हैं, क्या काम करना चाहते हैं। आम फैमिली में ये चीज़ नहीं होती है। स्थिति परिस्थिति उन्हें बना देती है कि अरे वो उन्हें क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, उन्हें अपने जीवन में आगे क्या करना है, ये आदमी अपने से डिसाइड नहीं कर पाते हैं। मुझे तो बहुत कुछ सब करना था शायद, लेकिन परिस्थिति नहीं थी। मैं उस समय में नहीं सोचा था कि मैं कभी China आऊंगा, लेकिन चूंकि स्थिति उस तरीका की बन गई कि मैं China आया। चलिए मैं आगे और भी अपना बात को कंटिन्यू करता हूँ। थोड़ा वीडियो शायद थोड़ा लंबा हो रहा है, लेकिन चूंकि अभी मेरे पास यह मौका है कि, कि मैं कुछ बता सकूं, तो मैं चाह रहा हूं कि, कि आप लोग भी सुने मेरी इस बातों को। ट्वेल्थ करना था, मैट्रिक के मैट्रिक तक सारे लोग सब बोलते थे अरे मैट्रिक का एग्जाम बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसे पास कर लो। मैट्रिक पास करने के बाद सारे लोग सबके कि अरे ट्वेल्थ इंपॉर्टेंट होता है, कम से कम एक स्टूडेंट को ट्वेल्थ तक तो होना ही चाहिए। तो चलो ट्वेल्थ करना है, ट्वेल्थ कहाँ से करें। हमारे खगड़िया में कोसी कॉलेज है, कोसी कॉलेज में एडमिशन लिया। चलो एडमिशन लिया, लेकिन पढ़ाई की तो स्थिति आप लोग जानते ही हैं, बहुत ही अच्छी पढ़ाई की स्थिति नहीं थी। कॉलेज में जाने के बावजूद भी क्लास नहीं हो पाती थी सही तरीका से। प्राइवेट ट्यूशन सब होते थे, प्राइवेट ट्यूशन क्या बताऊं, पैसे नहीं रहते थे, जिसके कारण चलो हर एक महीने पे चेंज होते रहते थे। प्राइवेट ट्यूशन में गया हूँ क्लास इलेवन ट्वेल्थ में कुछ कुछ, लेकिन जब तक टीचर्स ने पैसा नहीं मांगा तब तक, टीचर्स जैसे करके पैसा मांगे, चलो ट्यूशन क्लास चेंज, किसी दूसरे टीचर के पास चलो, उस तरीका से चलो थोड़ा समय गुजरा। लेकिन जो पॉकेट मनी होते हैं उसकी भी ज़रूरत पड़ती है, कुछ कुछ ज़रूरतें होती है। तो मेरे ख्याल से यह भी कह सकते हैं कि, कि ज़रूरी था मेरे लिए, एक मेरा टर्निंग पॉइंट उस समय में आया कि मैंने होम ट्यूटर चालू किया, मतलब घर में जाकर के पढ़ाना। लेकिन चूंकि मेरी खुद की जानकारी, मेरी खुद की नॉलेज ही बहुत ही अच्छी नहीं थी, मैं खुद ही एक टीचर बनने के लायक नहीं था, तो मैं कैसे करके किसी और को पढ़ाता, यह भी एक मुश्किल वाला चीज था। खुद ही जानकारी ना होने के बावजूद भी मैंने एक हिम्मत करी क्या कि चलो मैं कुछ स्टूडेंट को खोजता हूँ और टीचिंग का मैं काम करता हूँ, कुछ तो पैसा आ जाएगा। क्योंकि मेरा घर मार्केट में था तो मैं भी चाह रहा था मार्केट में ही मैं ट्यूशन खोजूं, कुछ स्टूडेंट को खोजूं, कुछ class two three four five वाले स्टूडेंट अगर मिल जाए तो बहुत ही बढ़िया है कि मैं उसे कुछ पढ़ा करके अपना कुछ खर्चा निकाल लूँ, कुछ पैसा हो जाए। लेकिन इतना आसान नहीं था। मार्केट में मुझे कोई भी ट्यूशन नहीं मिले। मुझे मथुरापुर एक जगह है, मथुरापुर कमलपुर, थोड़ा आउटस्कर्ट पड़ता है बाजार से थोड़ा दूर, वहां पे मुझे ट्यूशन मिले स्टार्टिंग के टाइम में। वॉकिंग डिस्टेंस लगभग एक घंटा का रास्ता था। मैंने बोला चलो मौका है तो पहले इस मौके को पकड़ो, बहुत लोगों को तो ऐसा भी मौका नहीं मिलता है शायद। एक घंटा का वॉकिंग डिस्टेंस जाने में, एक घंटा आने में, मतलब डेली का दो घंटा लगभग लगता ही था। तो मैं जाता था गांव में, गांव में पहले एक स्टूडेंट को पकड़ा, उसके बाद धीरे धीरे दो स्टूडेंट हुए, चार स्टूडेंट हुए, और पता नहीं क्यों मुझे टीचिंग में भी मजा आने लगा। और जो स्टूडेंट थे हमारे वो भी मेरे बातों को समझ रहे थे। उनका जो जो गांव वाला जो स्कूल होता है उसमें परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा होने लगा। धीरे धीरे करके गांव में ही मेरे अच्छे खासे स्टूडेंट बन गए। लगभग आठ से दस स्टूडेंट मेरे गांव में होने लगे। एक एक बैच में मैंने करने लगा कि, कि चार या पाँच, चार या पाँच करके मैं पढ़ाता पढ़ाता था। आने जाने के लिए मेरे पास साइकिल भी नहीं था उस समय में, और जब धूप गर्मी के टाइम में चिलचिलाहट वाली जो धूप थी, मैं अभी भी सोचता हूं तो उस धूप में एक घंटा जाना, एक घंटा आना, रेलवे के उस पार, ट्रैक के उस पार जाना बहुत ही मुश्किल वाला काम था। तो धूप से बचने के लिए मैं एक टोपी लिया था उस समय में, टोपी पहन कर के आना जाना करता था। मैं फेमस हो गया था टोपी वाले सर। बहुत सारे लोग सब पूछते थे गांव में कि अरे आपके बच्चे कहाँ पढ़ते हैं, कोई देखते हैं कि, कि टीचर आते हैं पढ़ाने के लिए, हाँ वो जो टोपी वाले सर है। तो मैं टोपी वाले सर के नाम से भी जाना जाता था उस समय में। फिर क्या हुआ कि बाजार में मुझे ट्यूशन मिले, स्टूडेंट मिले, पढ़ाने का मौका मिला। और जैसे करके बाजार में मुझे पढ़ाने का मौका मिला, मैंने सोचा ये कि, कि यह तो बहुत ही अच्छा है कि बाजार में ही मुझे ट्यूशन पढ़ाने का मौका मिल रहा है, क्योंकि आने जाने में जो मुझे दो घंटा लगते थे, अब मेरे पास दस से पंद्रह मिनट का वॉकिंग डिस्टेंस होता था। गांव में जो पर स्टूडेंट मुझे नब्बे रुपया मिलता था और जो सबसे हाईएस्ट मुझे मिलता था वो सौ रुपया मिलता था। यहाँ पे बाजार में वो साढ़े तीन सौ और चार सौ रुपया मिलते हैं।
खैर तो मैं भी नहीं चाह रहा था कि गाँव वाले को छोड़ूं, लेकिन चूँकि मुझे अपना भी थोड़ा कंडीशन देखना था तो मैंने बोला कि, कि अभी गाँव की तरफ़ मैं रुख छोड़ रहा हूँ और मैं बाज़ार की तरफ़ आ रहा हूँ। बाज़ार में मुझे धीरे धीरे अच्छे खासे और भी ट्यूशन मिलने लगे, यहाँ तक कि, कि पर ट्यूशन 800 से हज़ार रुपये भी मिलने लगे। और मैं भी इस चीज़ को इंजॉय के तौर पे लेने लगा। पढ़ाता था, अच्छा लगता था पढ़ाने में। शायद बोल सकते हैं कि ये मेरे जीवन का एक टर्निंग पॉइंट भी हो सकता है, क्योंकि मैं पढ़ाते पढ़ाते भी बहुत कुछ सब सीखा, बहुत कुछ सब सीखने को मुझे मिला, जो कि, कि मैं अपने खुद के पढ़ने के दौरान मैं नहीं जानता था, वह मैं पढ़ाने के दौरान जाना। उसके बाद कोसी कॉलेज में चूँकि मेरा नाम लिखा हुआ था, लेकिन मैं पढ़ाई नहीं कर पा रहा था और क्लास ट्वेल्थ के एग्ज़ाम देना था हमें, लेकिन मेरी मेरी तैयारी बहुत ही अच्छी नहीं थी। मैंने एक साल का गैप किया। क्लास टेंथ के बाद क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के बीच में जो होता है मेरे एक साल गैप है। चलो उसके बाद फिर क्लास ट्वेल्थ का फिर से मुझे एग्ज़ाम देना है, लेकिन क्लास ट्वेल्थ का एग्ज़ाम दूँ कैसे करके एग्ज़ाम की कोई भी तैयारी नहीं थी। कुछ हमारे दोस्तों ने बोला कि, कि दोस्त मधेपुरा में अच्छा रिज़ल्ट आता है, लोग सब पास कर जाते हैं, तुम भी ट्राई करो। और जिस साल मुझे क्लास ट्वेल्थ देना था उस साल मेरे कुछ दोस्त मधेपुरा जाकर के एग्ज़ाम दिए थे और सच में पास कर गए थे। मुझे लगता था वो सभी बहुत ही एवरेज स्टूडेंट थे। उस साल मैं तो क्लास ट्वेल्थ नहीं दे पाया, लेकिन उसके दूसरे साल मेरे भी दिमाग में यह बैठ गया कि मैं भी मधेपुरा से ही एग्ज़ाम दूँगा। क्लास ट्वेल्थ के लिए मैं भी मधेपुरा गया, मधेपुरा से मैंने एग्ज़ाम दिया। वो भी एक एक बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्सा है कि जिस समय में मैं मधेपुरा गया था एग्ज़ाम देने के लिए, तो एक सप्ताह दस दिन का एग्ज़ाम होता है। हम लोग एक रेंट पे कमरा लिए थे, तो कमरे के अलावा आपका खर्चा जो और पड़ता है वो खाने का पड़ता है। तो खाने के लिए कैसा खर्च जुड़ाया जाए, तो मुझे आज भी याद है कि एक ढाबा टाइप का था बना हुआ, वहाँ पे सुबह सुबह कचौड़ी और जलेबी सब मिलते थे और दोपहर में चावल दाल चोखा मिलता था, रात में भी कुछ सब्जी उब्जी सब मिलता था। तीनों टाइम खाना तो मुश्किल था, दिन पूरे दिन में दो बार खाना खाते थे हम लोग। हम थे और हमारे साथी जो उस साल एग्ज़ाम दे रहे थे, हम लोग सबको साथ में ही एक ही साथ रहते थे उस कमरे में। एक सप्ताह दस दिन के लिए हमने कमरा लिया था। और खाने के दौरान मुझे आज भी याद है कि, कि हम लोगों ने उस ढाबा के एक स्टाफ को पटा लिया था। पटाने का मतलब है उसे अपना दोस्त बना लिया था। वो जो ढाबा वाले जो भाई साहब हैं, उसे मैं मैं खुद ही गुटखा नहीं खाता हूँ, ठीक है, लेकिन क्या करूँ, समय के साथ साथ कुछ कुछ करना पड़ता है।
दो तीन रुपये के गुटखा खरीदता था, हम लोग जो दोस्त होते थे, और वो जो स्टाफ जो काम करता था उसमें, उस भाई साहब को दे देता था। और जो हमारे जो बिल अगर जो मान लो कि तीस रुपए, चालीस रुपए, पचास रुपए के बनते थे, वो जो स्टाफ है, वो स्टाफ उसको आधा से भी कम पैसा बोलता था मालिक को, और हम लोगों का उसी में काम हो जाता था। अगर मान लो कि हम लोग ने चार पूरी खाया या पांच पूरी खाया, वो बोलता था कि हाँ दो पूरी इसने लिया है। तो चलो ये भी एक बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस था। हमने क्लास ट्वेल्थ का एग्जाम दिया और सच में पास कर गया। तो एक शायद लक भी होता है, और यह भी बोल सकते हैं कि, कि मैं बिहार से था इसीलिए भी। खैर तो क्लास ट्वेल्थ पास करने के बाद आगे क्या कराया जाए, आगे क्या करा जाए, तो ये तो खैर तो कहानी और भी लंबी है। और हमने पढ़ाई छोड़ दिया, सच में पढ़ाई छोड़ दिया। <clears throat> दो साल तक मैंने कुछ भी नहीं किया। होम ट्यूटर जो थे, जो मैं घर घर जाकर के पढ़ाया करता था, वो चालू थे। मैं थोड़ा पैसा कमा रहा था तो वो मेरा चालू था। मैंने इग्नू में एक कोर्स किया था टूरिज्म मैनेजमेंट का, लेकिन चूंकि प्रेशर कुछ भी नहीं था खुद का पढ़ने का, तो मैं बहुत ही सीरियस नहीं था। उसके बाद की आगे की क्या कहानी है, ये और भी इंटरेस्टिंग है और बहुत ही लंबी है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि, कि आप लोगों को हमारी ये कहानी पसंद आ रही होगी। चाहूंगा कि, कि मैं और भी कुछ अपना एक्सपीरियंस बताऊं, और वह मेन एक्सपीरियंस मेरा रहेगा मेरे एक लाइफ में टर्निंग पॉइंट का, कैसे कर करके टोटली ट्रैक चेंज हो गया। तो अगर आप लोगों को पसंद आ रहा है वीडियो तो प्लीज कमेंट करें, शेयर करें अपने फ्रेंड के साथ, और प्लीज सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।